नमस्कार, capital TV उत्तर प्रदेश के खास शो UP का दंगल में आपके साथ में फराह सिद्दीकी। अपने शो UP का दंगल में हम हर रोज आपको सूबे की सियासत से रूबरू कराते हैं। आज बात करेंगे विपक्षी पार्टियों की जो BJP को घेरने की रणनीति बना रही हैं, जिसमें सपा, बसपा, प्रसपा और आम आदमी पार्टी शामिल है, जो अलग-अलग मुद्दों को लेकर सूबे की योगी सरकार पर हमले करने की तैयारी में है। जहां समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने BJP पर कॉरपोरेट के इशारे पर काम करने के आरोप लगाए, तो वहीं उसके ही सांसद एसटी हसन ने तालिबान से बातचीत पर सवाल खड़े कर दिए। उधर UP में मायावती ने एक बड़ा एक्सपेरिमेंट करते हुए बड़े ब्राह्मण चेहरे सतीश मिश्र की पत्नी कल्पना को भी सियासी मैदान में उतार दिया। तो आप BJP को घेरने के लिए UP की सभी 403 विधानसभा सीटों पर तिरंगा संकल्प यात्रा निकालेगी, जिसमें योगी सरकार को जमकर घेरा जाएगा। तो चाचा शिवपाल यादव भी पीछे नहीं है। शिवपाल यादव ने भी मुलायम की तर्ज पर प्रसपा का रथ तैयार कर लिया। उनकी सामाजिक परिवर्तन रथ यात्रा 15 सितंबर के आसपास पूरे उत्तर प्रदेश में घूमना शुरू कर देगी। और विपक्ष की इन्हीं तैयारियों पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, बात सबसे पहले अखिलेश की। कॉरपोरेट के इशारे पर BJP काम करती है, देश को बेचने की साजिश है, इस तरह के आरोप लगा रही है सपा। तो उनके ही एक सांसद ये कह रहे हैं कि तालिबान को लेकर अब तक ये था, किसी ने तालिबान का नाम लिया तो जेल में डाल दो, अब बातचीत क्यों, अब क्यों खातिरदारी हो रही है?
अब देखिए, ये जो अटैक है कि भाई मोदी सरकार जो है वो पूंजीपतियों की सरकार है, कुछ मित्रों को फायदा पहुंचाने के लिए काम करती है, कुछ बिजनेस घरानों को फायदा पहुंचाने के लिए सारी फैसले लिए जाते हैं। ये तो बहुत ही पुराना और घिसा पिटा आरोप है। What is new in it? Rahul Gandhi 2014 से यही काम करते हैं, अडानी अंबानी, अडानी अंबानी, अडानी अंबानी।
यही बात कर रहे हैं,
क्या हुआ उसका?
कुछ नहीं।
क्यों ऐसा नहीं होता है? वो इसलिए ऐसा नहीं होता है क्योंकि जब आप इस तरह के मुद्दे को उठाते हैं, पब्लिक उसमें यकीन नहीं कर पाती। आपको तो यकीन ये दिलाना है कि आपकी सरकार जो आएगी वो इस सरकार से बेहतर रहेगी। इस तरह के अटैक से आपके पास कोई विजन है? और कौन कह रहा है ये बात कि पूंजीपतियों की सरकार? कौन कह रहा है? ये अखिलेश यादव, ये मुलायम सिंह यादव की पार्टी? कोई पहली बार आपकी सरकार तो ऐसा तो नहीं कि आप सरकार में कभी आए नहीं है, आपने कभी सरकार बनाया ही नहीं है। दुनिया जानती है, इतनी बेवकूफ है ये जानती नहीं कि भाई आपके अंबानी के साथ क्या रिश्ते हैं, ये लोगों को मालूम ही नहीं है।
भाई UP के अंदर में ज्यादा दूर नहीं, नोएडा के पास से सटे हुए दादरी बहुत बड़ा किसान आंदोलन हुआ था। किस चीज के लिए हुआ था? तो आपने अंबानी को क्या दे दिया था? वो जो बिजली का पूरा प्रयोजन वहां पे जो चलता है वो क्यों आपने दे दिया था? मुलायम सिंह यादव के मुकेश अंबानी, अखिलेश यादव के मुकेश अंबानी से क्या रिश्ते, किसी छुपा हुआ है? दरअसल दिक्कत यह है कि जो वामपंथियों का एक, उसको कह सकते हैं कि एक नोशन क्रिएट कर दिया कि भाई कोई अमीर है तो बेईमान है, पूंजीपति है तो बेईमान है। आपको इस बात से घृणा क्यों? आप ये कहां, आप ये पूरी दुनिया में, मैं आपको बता दूं, पूरी दुनिया का हिंदुस्तान अकेला डेमोक्रेसी है जहां पूंजी को हे दृष्टि से देखा जाता है। लिबरल डेमोक्रेसी का मतलब ये होता है कि ऐसी इकोनॉमिक पॉलिटिकल व्यवस्था जहां ओपननेस हो, जहां सरकार का इंटरफेरेंस नहीं हो, जहां व्यवसाय करना करने की खुली आज़ादी हो। भाई रिलायंस वाले कितने सारे लोगों को नौकरी देते हैं, ये नहीं कि मैं कोई रिलायंस का स्पोक्स पर्सन हूं। मुलायम सिंह यादव की सरकार और अखिलेश यादव की पांच साल की सरकार इतने लोगों को नौकरी दी है जितना रिलायंस ने नौकरी दे रखी है लोगों को। जिस दिन आप ये काम कर गए होते तब आप ये आर्गुमेंट देते, इस तरह के आरोप लगाते तो बात समझ में भी आती। तो ये राहुल गांधी भी, तो अखिलेश यादव भी, और मुझे तो ये बात समझ में ना आता भाई, कहने को ये लोग युवा नेता हैं, आर्गुमेंट पुराना, लॉजिक पुराना, विचारधारा पुरानी।
वो भी बार बार यही करते हैं। युवा है तो युवाओं की बात करें, कुछ नई बात करें, कुछ नया लेके आए।
भाई युवा का मतलब होता है न्यू थिंकिंग। यूथ तो नजर ही नहीं आ रहा है, वही घिसा पिटा डायलॉग, वही पुरानी चीजें, वही राजनीति करने का वही पुराना तरीका। तो ये तो डिसअपॉइंटमेंट है, इससे कुछ नहीं हो रहा। समाजवादी पार्टी दूसरा चाल चल रही है, जो ओवैसी चल रहे हैं, जो फारूक अब्दुल्ला के बेटे उमर अब्दुल्ला कर रहे हैं। ये बताए मोदी सरकार तालिबान के साथ क्या रिश्ते हैं आपके, हैं? तालिबान से बात करना है या नहीं करना है? पहला सवाल, जो लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि तालिबान से बातचीत करनी है नहीं करनी है, सरकार बताए, मीडिया वालों को पहला सवाल उनसे वही करना चाहिए कि भाई ये बताओ कि तालिबान आतंकी संगठन है या नहीं है।
ये सवाल तो पूछ रहे हो तालिबान को लेकर के, लेकिन इस तो स्पष्ट करो। अखिलेश यादव बताएं, मायावती बताएं, राहुल गांधी, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, ये तमाम लोग ये बताएं कि आप पहले अपना पोजीशन तो क्लियर करो।
नहीं तो अपनी नहीं कर रही वो लोग, ये कह रहे हैं कि BJP कहती है कि तालिबान आतंकी संगठन है।
अरे भाई वो तो कह रही है, आप क्या कह रहे हो ये तो बताओ। ये तो मैं कह रहा हूं कि BJP ने तो साफ साफ कह दिया भाई तालिबान उनके लिए आतंकी संगठन है। आप क्या समझते हो ये बताओ। ये कोई नहीं बताएगा, ये कोई नहीं बताएगा। इस पे जो है उनकी यही राय है, वही पोजीशन है जो पाकिस्तान की है। पाकिस्तान से भी किसी से पूछ लिया जाए कि भाई तालिबान को आप क्या समझते हैं, ये आतंकवादी संगठन है या नहीं है, वो जवाब नहीं देंगे। तो ये लोग जवाब नहीं देंगे। तो तालिबान को लेकर के हिंदुस्तान के लोगों में बिल्कुल ही क्रिस्टल क्लियर बातें हैं, खास करके हिंदुओं के बीच, कि तालिबान एक आतंकी संगठन है। अगर आप तालिबान को कंडेम नहीं कर सकते हैं, तालिबान के ऊपर जितने भी आप सवाल उठाएंगे वो आपके ऊपर ही बैकफायर करेगा। तो ये तो समाजवादी पार्टी का जो आपने कहा कि भाई BJP को घेरने की तैयारी हो रही है,
घेरने की तैयारी कर रही है
आज अच्छा किया वैसे राहुल गांधी ने। राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो गैस की कीमत, पेट्रोल की कीमत, ये जनता को समझ में आता है।
प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पेट्रोल की कीमत, हम्म,
सब्जी के दाम क्यों बढ़ रहे हैं, तेल के दाम क्यों बढ़ रहे हैं, दाल क्यों महंगा होता चला जा रहा है, पेट्रोल, तो ये जनता को समझ में आएगा, इससे विश्वास बढ़े।
सब्जी के दाम बढ़ रहे हैं, महंगाई बढ़ रही है।
ये तो अभी तक कर ही नहीं पा रहे उस तरह से। उसमें राहुल गांधी ने लीड ले लिया, भाई चुनाव लड़ना है आपको, कांग्रेस पार्टी कहीं नहीं है उत्तर प्रदेश के अंदर में, लेकिन जो मुद्दे जनता के वो आज उठाया उन्होंने, वो उसका जवाब सरकार को देना पड़ चाहिए, देना पड़ेगा। लेकिन आप अगर तालिबान तो ये अडानी अंबानी, वही जारगन, वही पुराना, तो इससे समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव को कोई फायदा नहीं होने वाला है।
डॉक्टर साहब, मायावती की अगर बात करें तो ब्राह्मणों के पीछे पड़ी हुई है एक तरह से ना धो के, जबकि आ नहीं रहे ब्राह्मण। अब सतीश चंद्र मिश्र की वाइफ को भी उन्होंने शामिल कर लिया है, वो ब्राह्मण ब्राह्मण महिलाओं के पास जाएंगी, वोट बैंक इकट्ठा करने की कोशिश, क्या कुछ फायदा होगा इससे? बाहर निकलेंगी मायावती? नहीं,
देखिए ये एक और मिसफायर है
मायावती का।
मायावती का। वो क्यों, इसको भी समझ लीजिए। इतनी किल्लत हो गई, कहां 2007 का फॉर्मूला आप रिपीट करने वाले थे। चुनाव जब आप जीती थी तो मायावती स्टेज पे खड़ी होती थी और ब्राह्मण लीडरों की लाइन लगी होती थी और Mayawati used to make it sure कि जो ब्राह्मण लीडर है वो स्टेज के ऊपर उनके पैर को छुए, जो नहीं छुएगा वो मा-, मायावती के गुस्से का शिकार हो जाएगा। गूगल कीजिएगा, मिल जाएगी सारी तस्वीरें। तो 2007 में तो बहुत सारे लोग थे, लेकिन आपने आज जो किया कि सतीश चंद्र मिश्रा की पत्नी को बाकायदा इतना ढोल बाजे और प्रचार प्रसार के साथ आप उनको पार्टी में शामिल कर रही हैं और उनको ये काम दिया जा रहा है, तो इससे दो बातें हुई। एक जो सबसे महत्वपूर्ण है कि मायावती को सतीश चंद्र मिश्रा परिवार के अलावा कोई दूसरा ब्राह्मण परिवार पूरे UP में मिला ही नहीं, एक कायदे का लीडर नहीं मिला।
मिल नहीं रहा है। सतीश चंद्र तो कुछ कर नहीं पा रहे, उनकी पत्नी क्या करेंगी?
अब ये समझिए, इसका मतलब यही हो गया कि भाई पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर सतीश चंद्र मिश्रा के अलावा और उसके परिवार के अलावा मायावती के साथ कोई ब्राह्मण नहीं है।
कोई और नहीं मिला, नहीं है।
दूसरा इंपैक्ट इसका क्या होगा? दूसरा इंपैक्ट ये होगा कि बाकी ब्राह्मण भी नाराज हो जाएंगे। जो बाकी जो भी कुछ छोटे मोटे ब्राह्मण, ब्राह्मण दो चार लीडर्स होंगे बीएसपी के अंदर में, वो भी नाराज हो जाएंगे।
जो दो चार होंगे भी साथ में,
उनको लगेगा ये तो परिवारवाद शुरू हो गया यहां भी, भाई क्या फर्क रह गया कि जहां कांग्रेस पार्टी और बीएसपी और सब परिवार में ही करना है, सब कुछ आपस में ही सारे गोलगप्पे जो है वो बांट लेने हैं, तो बाकी सब क्या बेवकूफ हैं? तो बाकी जो ब्राह्मण लीडर जो भी कुछ छोटे मोटे इधर उधर के होंगे उनमें नाराजगी हो जाएगी। तो ये दोनों तरफ से ही जो है वो जो कहते हैं कि ताड़ से गिरा खजूर पे लटका, तो वो कहानी है मायावती की।
खजूर पेट का
मायावती की स्ट्रेटजी काम नहीं आ रही, ब्राह्मणों वाला जो है मसला जो है वो चल नहीं रहा।
चल नहीं पा रहा,
ब्राह्मण सम्मेलन पहले किया तो वो ब्राह्मण आए नहीं, तो फिर नाम बदल दिया, वो प्रबुद्ध समाज सम्मेलन कर दिया और प्रबुद्ध लोग मिल नहीं रहे हैं।
तो उसका नाम बदल दिया आपने,
तो एक ही परिवार से जो है सतीश चंद्र मिश्रा, अब, अब वही होगा कि सतीश चंद्र मिश्रा भाषण देंगे, उनकी पत्नी सुनेंगी और दोनों स्टेज पे होंगे, बाकी कुछ लोग होंगे और कार्यक्रम हो जाएगा।
दोनों एक दूसरे का भाषण।
ये तो सक्सेसफुल स्ट्रेटजी नजर नहीं आ
डॉक्टर साहब, आम आदमी पार्टी भी कूद पड़ी है, अब तिरंगा यात्रा करेगी, 403 विधानसभा क्षेत्रों में BJP की कमियां गिनाएगी और फिर से वही वादे के 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे और युवाओं को ये देंगे, तो वो वही फ्री की उन्होंने झड़ी सी लगा दी एक तरह से।
रही। देखिए
तो चाचा शिवपाल यादव रथ यात्रा करने की तैयारी में।
देखिए ये सब साइड हीरोज हैं। मेन गेम में जैसे क्रिकेट की टीम होती है तो ट्वेल्थ मैन भी होता है ना भाई टीम में, चौदह पंद्रह लोग होते हैं टीम में, ग्यारह लोग खेलते हैं, बाकी बेंच पे बैठ के ताली बजाते हैं।
जी वही है,
तो ये जो शिवपाल यादव है, आम आदमी पार्टी है, ये वही एक्स्ट्रा प्लेयर्स हैं UP चुनाव के। इनमें कोई दम नहीं है, कोई दमखम नहीं है, कोई लीडर नहीं है इनके पास। आम आदमी पार्टी वही चुनाव जीत सकती है जहां अरविंद केजरीवाल हो। मतलब अरविंद केजरीवाल दिल्ली में चीफ मिनिस्टर है तो दिल्ली में उसके चेहरे के ऊपर, उसके गफलत के ऊपर, बेवकूफ़ बनाने का जो उसका तरीका है, लोग जो उसके झांसे में आकर के उसको वोट दे देते हैं। बाकी जो झांसेबाज लोग थे आम आदमी पार्टी में, उनको केजरीवाल ने पहले ही बाहर का रास्ता दिखा, बाहर का रास्ता दिखा दिया है। UP में इनके पास आदमी नहीं है। जो लोग एक दो लोग गए भी, एक उनका भारती है सोमनाथ भारती, गाली गलौज उसने शुरू कर दिया, लोग वहाँ आने रहे, रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा, घूमे जा रहे हैं संजय सिंह, कभी राम मंदिर तो कभी कुछ कभी कुछ, कुछ नहीं होने वाला है।
संजय सिंह,
होगा क्या, देखिए बहुत सारी देश में कटु कट्टू बात राजनीति की मैं बता देता हूँ। बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ इस बात के लिए सर्वाइव करते हैं कि चुनाव आता है, बोलते हैं सब सीट को ऊपर लड़ेंगे,
हाँ, सब सीट पे लड़ी,
और सब सीट पे लड़ने क्या मतलब होता है? सब सीटें हर जगह तो उनको न जानने वाला पहचानने वाला एक झंडा नहीं होता कुछ कुछ कंस्टिट्यूंसी में, लेकिन फिर भी उम्मीदवार खड़े करते हैं। क्यों? क्योंकि उन पार्टियों का ये धंधा होता है कि आपको एक सिंबल मिला हुआ है तो आप उस तरह के लोग जो चुनाव लड़ना चाहते हैं, जीतने के लिए नहीं, बस एक बार चुनाव लड़ के एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं, धनाढ्य लोग जिनके पास बहुत सारे माल, बहुत सारा ब्लैक मनी, बहुत सारा पैसा होता है, तो वो टिकट बिक्री का काम होता है। इस तरह की बहुत सारी पार्टियां इस हिंदुस्तान के अंदर एग्जिस्ट करती हैं जो चुनाव सीरियसली लड़ती नहीं, हर जगह उम्मीदवार खड़ी करती हैं और वो उम्मीदवारी, वो जो सिंबल मिलता है, वो पैसा वसूली बड़ी एक जो है कमाई का जरिया हो जाता है।
वो पैसा वसूल कर लेती है उनसे, कमाई का जरिया इलेक्शन।
तो ये सब वही सब धंधा होगा। आम आदमी पार्टी को कोई UP के अंदर में तो कोई सीरियसली लेगा नहीं। जब केजरीवाल बिल्कुल जो कह सकते हैं कि जिनको चारों खाने चित्त हो गए बनारस के अंदर में, जो इतना बवाल मचा हुआ था, तो बाकी लोगों की क्या हैसियत है। UP और दिल्ली में बड़ा ज़मीन आसमान का डिफरेंस है। UP के लोग राजनीतिक तौर पे घाघ होते हैं, वो राजनेताओं के झूठे वादों के ऊपर उसके हवा में बह नहीं जाते दिल्ली की तरह। तो ये दिक्कत होती है बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को कि जब आपका जो इलेक्टोरेट हो, जो आपके मतदाता हों, वो पॉलिटिकली मैच्योर अगर होते हैं तो गफलतबाजी से काम नहीं चलता। उन तक, उनके घर, उनके दरवाजे पे जाकर के नाक रगड़ने से वोट मिलती है। और उसके लिए संगठन, उसके लिए नेता, उसके लिए कार्यकर्ता, उसके लिए हर जगह पे बहुत ही विशाल किस्म का इसको कह सकते हैं मैनेजमेंट चाहिए होता है, तब जाकर के आप एक पोजीशन पे आ सकते हैं कि सरकार बनाने की कल्पना कर सकें। ये सब तो ऐसे ही हैं, आएंगे जाएंगे। These are all side heroes of main game UP का दंगल।
डॉक्टर साहब चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ने के।
धन्यवाद।
एक तरफ UP विधानसभा चुनाव के लिए BJP पूरी प्लानिंग कर चुकी है, तो वहीं विपक्षी दलों की भी अब नींद टूट गई है। देर से ही सही विपक्षियों को ये तो याद आया कि सूबे में चुनाव है, लिहाजा विपक्षी BJP की सरकार को घेरने की रणनीतियां बना रहे हैं। लेकिन ये कितनी कारगर साबित होंगी ये तो वक्त ही बताएगा। तो अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और उत्तर प्रदेश चुनाव से जुड़ी हर खबर को जानने के लिए capital TV के साथ साथ capital TV उत्तर प्रदेश को सब्सक्राइब करना ना भूलें।